Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutics में चैप्टर नंबर फाइव जो हम लोग पढ़ रहे थे, pharmaceutical dosage form, ठीक है ना, उसके अंदर लोग पढ़ रहे थे topical preparation. और topical preparation की भी अगर हम बात करें तो उसके अंदर हमारे पास क्या चल रहे थे, सेमी सॉलिड dosage form. इसके अंदर भी क्या चल रही थी, सेमी सॉलिड dosage form. कौन कौन सी पढ़ ली थी हम लोगों ने, फटाफट बताओ, फटाफट, पांच सेकेंड, वन टू थ्री फोर फाइव, कर दिया कमेंट। कौन कौन सी थी? ऑइंटमेंट, क्रीम, पेस्ट, और ये चौथी आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जेल। उसके बाद अपना लिनिमेंट, लोशन वगैरह रहेगा, सपोजरी पेस्ट्री रहेंगी, वो अलग चली जाएंगी। तो सेमी सॉलिड में अपने पास ये चार कैटेगरी है पढ़ने के लिए, तीन पढ़ चुके हैं, चौथी पढ़ने जा रहे हैं। जेल हम सबको पता है, जेल जैसे कि हम बालों में लगाते हैं जेल, और सबसे जो जेल वाली ट्यूब तुम लोगों ने लगाई होगी करीब डिक्लोफेनिक ट्यूब आती है, है ना, दर्द में लगाने के लिए जनरली जेल होते हैं वो, ठीक है। उसके कुछ अपने फायदे हैं जेल के, वो भी हम समझेंगे, देखेंगे, और वो इसलिए महंगे होते हैं थोड़े से। अब बात करेगा इंट्रोडक्शन की, तो क्या कह रहा है, pharmaceutical gels आर, जो pharmaceutical gels होते हैं आर ट्रांसपेरेंट एंड ट्रांसल्यूसेंट, या तो ट्रांसपेरेंट होंगे या ट्रांसल्यूसेंट होंगे। अब मत कहना सर इसका मीनिंग बता दो, मैं बता चुका हूं ट्रांसपेरेंट और ट्रांसल्यूसेंट का मीनिंग, फटाफट बताओ क्या होता है। नॉन ग्रीसी होते हैं ये, ठीक है, और क्या होते हैं, सेमी सॉलिड होते हैं। That contain one और मोर मेडिसिन, इसके अंदर एक या एक से ज्यादा मेडिसिन हो सकती हैं in a hydrophobic and hydrophilic base. और जो बेस है अपना, चाहे हाइड्रोफोबिक हो या हाइड्रोफिलिक हो, किसी एक प्रकार के बेस के अंदर दवाइयां मिली हुई होती हैं, और ये ट्रांसपेरेंट या translucent non greasy semi solid होता है। ये सब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर भी आ जाता है। Gels are made using suitable gelling agent. अब जेल है तो उसके अंदर जेलिंग एजेंट का इस्तेमाल तो हुआ ही होगा, ठीक है ना। तो gels are made using gelling agent and may also contain antioxidant, preservative, stabilisers. ये तो हर जो हम प्रिपरेशन बनाते हैं उसके अंदर होती होती है हमारे पास। Gel can be single phase और बाइफेजिक सिस्टम। आप सिंगल फेज बाइफेज समझते हो, ये सिंगल फेज भी हो सकता है और बाइफेजिक भी हो सकता है। देखो बेटा, अब ये मत कहना सर आप तो रीड करते हुए चले जा रहे हो, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पहले, सिंगल फेज क्या है, बाईफेज क्या है, ठीक है ना। बाइफेजिक क्या होता है, इसमें दो एक तरह का हम कह सकते हैं, जैसे कि अपना इमल्शन रहता है, दो सॉल्वेंट आपस में मिक्स होकर के एक फेज बनाते हैं जिसके अंदर हमारा मेडिसिन आकर के क्या होंगी, डिसॉल्व होती है उसके अंदर आकर के। Gels एंड जेलीज बोथ, चाहे जेल कह लो चाहे जेलीज कह लो, both are semi solid system dosage form, but jellies have soften consistency than gel. Jellies की बात करें तो जेल से भी ज्यादा सॉफ्ट होती हैं। Gels are formed by using synthetic polymer such as carbomer 934। बेटा मार्क कर लेंगे इसको, वेरी इंपॉर्टेंट, आ रहा है वन मार्क्स क्वेश्चन में।
जेल बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर इस्तेमाल होता है? कार्बोमर। नंबर भले ना याद रहे, कार्बोमर याद रखना है तुमको, ठीक है। And cellulose such as hydroxy propyl cellulose और हाइड्रोक्सी पॉलीमिथाइल सेलुलोज। तो सेलुलोज की दो कैटेगरी, ठीक है, सब सिंथेटिक है, ये सिंथेटिक पॉलीमर कार्बोमर और सेलुलोज। सेलुलोज की दो वैरायटी हैं, तो ये वाला पॉइंट तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, हाइड्रोक्सी प्रोपाइल सेलुलोज और hydroxy propyl methyl cellulose. Clear हो गया। अब tragacanth, pectin, agar, natural gums, ये नेचुरल गम्स हैं, वो सिंथेटिक थे, नेचुरल हैं, are used in the formulation of gels, natural भी इस्तेमाल हो सकते हैं। As per NF national formulary, 6 polymers are used for gel formation, 6 प्रकार के इस्तेमाल होते हैं, हैं सब कार्बोमर ही, लेकिन एक 910, 934, 934P, 940, 941 एंड 1342, ठीक है ना, उसकी वैरायटीज हैं ये। Carbomer 940 produce highest viscosity between 4000 से 6000 centipoise in 0.5% aqueous solution, ठीक है ना, 0.5% की वैल्यू रहेगी और ये लगभग बहुत ज्यादा highly viscous, highly viscous preparation हमारी तैयार करवाता है। कौन? 940, ये वाला। जेल में थिकन ऑन स्टैंडिंग, अगर इसको छोड़ देंगे तो हो सकता है ये गाढ़ा हो जाए, थिक हो जाए, मोटा हो जाए। फॉर्मिंग है थिक्सोट्रॉफ, थिक्सोट्रॉफ समझते हो ना, प्रेशर लगाने पतला हो जाएगा, छोड़ दो तो मोटा हो जाता है। Thixotropic behaviour and must be shaken before use to liquefy the gel, और कई बार जेल को अच्छे से हिलाना पड़ता है ताकि थोड़ा सा वो पतला हो जाए, कम गाढ़ा हो जाए। That is a thixotropic behaviour. छोड़ दो तो गाढ़ा हो जाएगा जिससे कि फैलेगा नहीं, और हिला दो थोड़ा सा, रगड़ दो तो पतला सा हो जाता है, तभी जेल को लगा दो तो फैल जाता है पूरे में, ठीक है ना। Gel contain drug substance with water, ठीक है, इसके अंदर ड्रग सब्सटेंस हो सकते हैं पानी के साथ। Also contain solvent such as alcohol, propylene glycol solvent हो सकते हैं। एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव हो सकते हैं used in gel formulation such as methyl paraben और प्रोपाइल पैराबीन, ठीक है, ये सबके अंदर होते हैं। It also contain stabilisers edetate disodium, ठीक है ना, EDTA। Medicated gel prepare for administration by various routes for eyes, nose, vaginal, rectum. जो मेडिकेटेड gels हैं वो किसी भी रूट के थ्रू हम दे सकते हैं, हर रूट से बनता है। आई से भी दे सकते हैं, नाक से भी दे सकते हैं, वेजाइना से भी दे सकते हैं और रेक्टम से भी दे सकते हैं बॉडी के अंदर पहुँचाने के लिए, ठीक है। तो ये इसका एक तरह से क्या हो गया, जनरल इंट्रो हो गया। जेल है कुछ, ये सब बातें तो जनरली थी इसके अंदर। मेन हमें क्या समझना था, ये पॉलीमर के बारे में समझना था और ट्रांसल्यूसेंट, नॉन ग्रीसी, ट्रांसपेरेंट और सेमी सॉलिड समझना था। क्लियर है बातें? चलें आगे। नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ जेल की बात करें तो ideally gelling agent must be inert. इसका जो जेलिंग एजेंट इस्तेमाल करेंगे वो इनर्ट होना चाहिए, किसी भी प्रकार का रिएक्शन नहीं करना चाहिए, सेफ होना चाहिए, can not react with other formulation constituent, और किसी भी प्रकार के फॉर्मुलेशन के जो कॉन्स्टिट्यूएंट है उसके अंदर जो और चीजें हम मिला रहे हैं जेल के अंदर, उस किसी भी प्रकार के कंटेंट से उसको रिएक्ट नहीं करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए जेलिंग एजेंट को। ये कॉमन है बेटा, जैसे हम सस्पेंडिंग एजेंट का इस्तेमाल करते थे, जैसे हम इमल्सिफाइंग एजेंट का इस्तेमाल करते थे, यही तो लाइन लिखते थे, तो कॉमन हो गया। The gelling agent should produce sensible solid like nature. जब इसे मिलाएं तो सॉलिड टाइप का, देखने में सॉलिड लगना चाहिए ना, गाढ़ा गाढ़ा सा। तो जब इसको मिलाएं तो सॉलिड लाइक नेचर क्रिएट होना चाहिए at the time of storage. जब हम स्टोर कर रहे हैं तो सॉलिड जैसा हो जाए ताकि बहे ना, फैले ना। Which is easily broken when expose to shear force, और ये सॉलिड इजीली टूट जाए, यानी कि जब हाथ में लें और लगाएं तो ये सॉलिड सॉलिड ना रहे, इजीली टूट जाए। When expose to shear force, shear force होती है जब इस तरह से रगड़ने वाली, ये तिरछी फोर्स लगाई जा रही है इस टाइप से, जेल यहां पर और इस टाइप से रगड़ रहे हैं, ठीक है ना। Produce by squeezing the tube, और चाहे हम लोग इस ट्यूब को जब पिचका रहे हैं तो उसके अंदर फोर्स लगी और वो आगे बढ़ गया, ठीक है ना। ट्रेम्बलिंग द बोतल और at the time of topical application, ठीक है, बोतल को ट्रेम्बल कर रहे हैं या एप्लीकेशन लगा रहे हैं तो उस टाइम पर उसको क्या होना चाहिए, टूट जाना चाहिए, मतलब इजीली फैल जाए। It should have suitable antimicrobial agent, ठीक है, उसके अंदर एक खास एंटीमाइक्रोबियल एजेंट भी होना चाहिए। The topical gel must be, must not be sticky, चिपचिपा नहीं होना है इसको, ठीक है ना। The ophthalmic gel must be sterile, जो ऑप्थेल्मिक आंखों में डाला जाएगा उसे स्टेराइल होना चाहिए, जनरल बातें बेटा, कोई भी लिख सकता है ये। The apparent viscosity और gel strength increase with increase in the effective cross link density of the gel. देखो क्रॉस लिंक डेंसिटी, अभी हम पढ़ेंगे इसके अंदर ना कुछ फाइबर्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं जो ये पा-, पा-, वाटर मॉलिक्यूल को ना होल्ड करके रखते हैं, तो जिसकी वजह से वो जेल टाइप का नेचर निकल के आता है, ठीक है। कुछ ये वैसा ही है बेटा, जैसे हम देख सकते हैं अंडे को जब उबालते हैं तो अंडा सॉलिड बन जाता है, लेकिन वापस पिघलेगा नहीं, वो एक अलग बात होगी, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसी चीज होती है जो स-, अ, वाटर को उसके अंदर वाटर को जो एब्जॉर्ब कर लेता है, फूल जाता है उसके अंदर के proteins. The apparent viscosity और gel strength increase with an increase in the effective crosslink density. जैसे जैसे क्रॉसलिंक डेंसिटी बढ़ेगी, क्रॉसलिंक का भी हम देखेंगे इसका डायग्राम आएगा, वैसे वैसे जेल की स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगी। हाउएवर, हालांकि a rise in temperature, temperature में जब बढ़ा, बढ़ोतरी करेंगे, मे इंक्रीज और decrease the apparent viscosity. Viscosity बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है, depending on the molecular interaction. Depend करेगा उसके अंदर के मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन कैसे हो रहे हैं। अगर बहुत ज्यादा आपस में और ज्यादा क्रॉसलिंक करते चले जा रहे हैं तो गाढ़ा हो जाएगा, क्रॉसलिंक टूट रहे हैं तो लूज हो जाएगा, between the polymers and solvent. बात समझ में आ रही है? पॉलीमर सॉल्वेंट के बीच में मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन कैसा हो रहा है हीट करने पर, उसके आधार पर या तो वो बहुत गाढ़ा हो जाएगा या बहुत ज्यादा लूज हो जाएगा। अब जेल के एडवांटेज क्या क्या है? Gels are used to achieve optimal cutaneous and percutaneous drug delivery. Cutaneous, percutaneous, starting में स्किन इसलिए पढ़ाई थी मैंने, ठीक है ना, ताकि डिलीवरी को स्किन और स्किन के थ्रू आर पार ले हम लोग इजीली ले जा सकें। They can avoid gastrointestinal drug absorption.
जो जेल वाले कैप्सूल्स वगैरह आते हैं तो they can avoid gastrointestinal drug absorption absorption difficulties caused by the gastrointestinal pH. तो जेल में जब दवाइयां जाती हैं तो जीआईटी में जो ड्रग का एब्जॉर्प्शन में डिफिकल्टी होती है वो नहीं होती है। Gels are having property to avoid enzymatic activity. Gels के पास प्रॉपर्टी होती है कि जो उनके ऊपर एंजाइम्स इफेक्ट नहीं करते हैं। And drug interaction with the food and drink, और उसके अंदर जो ड्रग होती है वो ना तो फूड और ना ड्रिंक से इंटरेक्ट कर पाती है, वो जेल के अंदर है तो इजीली वो पेट से होती हुई इंटेस्टाइन तक पहुंचती है। फिर हमारी they can substitute for oral administration of medication when the route is unsuitable. अगर रूट अनसूटेबल है, ठीक है, they can substitute for oral administration. Oral administration का सब्स्टिट्यूट है, कोई दवाई अगर हम मुंह से नहीं दे सकते हैं तो जेल के रूप में हम उसको दे सकते हैं। They can avoid the first pass effect. उम्मीद करता हूं ये बात बहुत अच्छे से समझते होंगे। फर्स्ट पास इफेक्ट नहीं, तुम लोग नहीं समझते होगे, तुम्हारा तो d pharmfirstyear है ना। फर्स्ट पास इफेक्ट क्या होता है मैं बता दूं, सेकंड ईयर में पढ़ोगे फार्माकोलॉजी में। हम कोई भी दवा खाते हैं तो वो सबसे पहले क्या होती है, लिवर के थ्रू होती हुई जाती है, तो लिवर उसको तोड़ देता है। 100 ग्राम 100 एमजी खाई है तो लगभग 20 या 30% उसको डिस्ट्रॉय कर देता है ये। इसको कहते हैं फर्स्ट पास इफेक्ट। सिर्फ इतना समझो, हम जितनी दवाइयां खा रहे हैं पूरी पूरी वो बॉडी में नहीं जाती है, लिवर उसको कुछ ना कुछ खराब कर देता है, तोड़ देता है और बॉडी से बाहर निकाल देता है यूरिन के थ्रू। कैसे होता है, क्या होता है, सेकंड ईयर में फार्माकोलॉजी में समझोगे, ठीक है। तो अब अगर हम जेल के रूप में मेडिसिन को दे रहे हैं तो जेल जो है वो फर्स्ट पास इफेक्ट से नहीं गुजरता। That is the initial pass of drug substance through the human body. सबसे पहले जो लीवर से होता है वो ह्यूमन बॉडी से निकलता है ना, उसको हम फर्स्ट पास कहते हैं। तो वहां जेल के ऊपर उसका इफेक्ट नहीं है। They avoid systemic and portal circulation following gastrointestinal absorption. They avoid systemic and portal circulation. अब इसके लिए बेटा, आ, तुम लोगों का थोड़ा सा एचएपी अच्छा से होना चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए पोर्टल सर्कुलेशन क्या होता है और सिस्टेमिक सर्कुलेशन क्या होता है। इसको भी ये क्या करते हैं, अवॉइड कर जाते हैं, ठीक है। फॉलोइंग गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एब्जॉर्प्शन, यानी कि जीआईटी से एब्जॉर्ब होने के बाद ये सिस्टेमिक और पोर्टल सर्कुलेशन को क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं, सीधा ब्लड में जाएंगे फिर ये। Gels are not deactivated by liver enzymes because their liver is bypassed. अब देखो यही वाला काम आ गया, ये ना लिवर इज बाईपास्ड, ये वाला पार्ट, क्योंकि लिवर बाईपास हो गया इसीलिए फर्स्ट पास इफेक्ट नहीं आ रहा है। अब फर्स्ट पास इफेक्ट क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि लिवर के अंदर पाए जाने वाले एंजाइम जो दवा को तोड़ के कुछ खराब करते हैं, मतलब डिस्ट्रॉय करते हैं, डिसइंटीग्रेट करते हैं, वो हो ही नहीं रहा है, ठीक है ना। They are non invasive and have patient compliance. ये इन्वेजिव मतलब किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाते हैं और पेशेंट के लिए भी काफी मतलब अच्छा लगता है पेशेंट को खाने में। कॉम्प्लायंस का मतलब होता है कि पेशेंट के लिए भी बेटर है, ऐसा नहीं है कि पेशेंट को खरा-, खाने में खराब लगे या निगलने में दिक्कत आए।
They are applied over skin, हम इसको स्किन के ऊपर लगा सकते हैं for slow and prolonged absorption, जिससे कि आराम से और लंबे समय तक एब्जॉर्प्शन होता रहे। Gels have also been applied in pharmacy to some viscous suspension for oral use, for example aluminium hydroxide gel. ठीक है, हम इसको जेल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। They have localised effect with minimum side effect. इसके इफेक्ट कैसे होते हैं? लोकलाइज, अगर हमने कहीं ऊपर स्किन के ऊपर लगा दिया है तो लोकलाइज वहीं का वहीं रहता है, कहीं और नहीं जाएगा। क्लियर है बातें? Okay. Disadvantage, gels have possibility of allergic reaction, संभावना है रिएक्शन हो जाए। एंजाइम्स इन एपिडर्मिस, जो हमारी खाल में ऊपर एंजाइम्स मौजूद हैं, may denature the drug of gels. जो जेल के अंदर ड्रग है उसको डीनेचर कर सकता है, खराब कर सकता है एक तरह से। Drugs of larger particle size do not absorb through the skin. अगर ड्रग का पार्टिकल साइज ज्यादा बड़ा है जो जेल के अंदर मौजूद है तो वो स्किन के अंदर क्रॉस करके नहीं जा पाएगा। They have poor permeability of some drug through the skin. Gel की परमेबिलिटी क्या होती है? पुअर होती है कुछ ड्रग्स के लिए कि वो उसको स्किन से क्रॉस करा सकें। Selection of area to be examine carefully during application of gel. ठीक है, जब हम जेल को लगाएँगे तो किस एरिया पे लगा रहे हैं वो बड़ा ध्यान से हमें देखना है, अदरवाइज दिक्कत हो सकती है। Gels which are used for the introduction into body cavity और the eyes should be sterilise. अगर हमको बॉडी कैविटी के अंदर लगाना है, नाक के अंदर, कान के अंदर, वेजाइना के अंदर, ठीक है, तो या आँखों के अंदर, तो उसको स्टरलाइज होना बहुत जरूरी है। अब मान लो कोई दर्द वाला जेल लगा रहे हो तो, तो ऐसे ही लगा दे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई इन्फेक्शियस को, इन्फेक्शन को दूर करने के लिए वेजाइनल जेल है तो उसका स्टरलाइज होना बहुत जरूरी है। They may cause application side reaction, ठीक है ना, जहां पे लगाएँगे वहां पे साइड रिएक्शन दे सकते हैं। They may cause skin allergy during application, ठीक है, वही बात आ गई रिएक्शन वाली, ठीक है ना, स्किन को एलर्जी कर सकते हैं। तो एडवांटेज डिसएडवांटेज लगभग अब समझ में आ रहा होगा, जो हम लोग अब तक पीछे पढ़ते आ रहे हैं। ऑइंटमेंट क्रीम में लगभग एक ही जैसे हैं, ठीक है, थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा, अदरवाइज रिएक्शन वाला तो पक्का सब में ही है, ठीक है। तो इस तरीके से एडवांटेज और डिसएडवांटेज जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ये आपको इनका याद रखना ही रखना है। क्लियर है? चलें आगे, आगे आते हैं। अब देखो मैंने यहाँ थोड़ा सा समझाने की कोशिश की है। अब क्योंकि ये चौथा लेक्चर आ गया ऑइंटमेंट क्रीम पेस्ट के बाद, तब मैंने ये डायग्राम दिया, स्टार्टिंग में नहीं दिया। तो देख सकते हैं क्रीम कुछ ऐसी लगती है, व्हाइट जैसी होती है, हम लोग चेहरे पे भी लगाते हैं बहुत सारी क्रीम, इसीलिए हम लोग उसको क्रीम ही बोल देते हैं कि यार क्रीम दे दो, क्रीम लगा लें, क्योंकि वो सब क्रीम के ही फॉर्म में बनती हैं, ठीक है। फिर ऑइंटमेंट देखो कुछ ऐसे जेल है ना, हल्का सा गाढ़ा ज्यादा है। फिर देखो जेल पूरा ट्रांसपेरेंट है, ये पेस्ट काफी गाढ़ा है, टूथपेस्ट देखा होगा काफी गाढ़ा गाढ़ा है ये, ठीक है ना। अब देखो, अब से लोशन की बात हम यहाँ पे नहीं कर रहे, लिनीमेंट लोशन बाद में बात करेंगे इसके, जब पढ़ेंगे उसको, ठीक है। अब से जब भी कोई ट्यूब तुम्हारे हाथ में आएगा तो चार चीजें दिमाग में आनी चाहिए, क्या क्या? ऑइंटमेंट, क्रीम, पेस्ट और जेल। तो लिखा होता है बेटा साफ साफ, देखो कि ये ऑइंटमेंट है, कि ये क्रीम है, ठीक है ना, फ्लूटियोवेट स्किन ऑइंटमेंट, कि ये क्रीम है डेक्सामिथासोन क्रीम, कि ये जेल है pain relief gel, diclofenac gel आ गया, ठीक है। किनोकार्ट, ये दोनों तो बेटा आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखे होंगे। किनोकार्ट मुंह में जब अल्सर छाले पड़ जाते हैं तो इसको लगाया जाता है। ये क्या मेरे पास पेस्ट है, ठीक है। तो लिखा रहता है बाकायदा कि ये पेस्ट है कि क्रीम है कि क्या है। अब से जब भी कोई ट्यूब खरीदोगे उसके ऊपर देखना कि क्या लिखा हुआ और किस कैटेगरी में आता है। करोगे ना पक्का? गुड, आ जाओ। इसके बाद अब एक इंपॉर्टेंट जो पार्ट आता है हमारे पास कि हमें हम सबका क्या करना है, डिफरेंस क्रिएट करना है। पेस्ट जेल का ये ग्रीसी है, ठीक है, ये याद करने वाली चीज है। ये ग्रीसी है, नॉट ट्रांसपेरेंट और ट्रांसलूसेंट है, can not be used as lubricant. अच्छा साथ साथ पढ़ लेते हैं। ये ग्रीसी है, नॉन ग्रीसी है, ये नॉट ट्रांसपेरेंट, ये ट्रांसपेरेंट है, ये ट्रांसलूसेंट है, ये नॉट ट्रांसलूसेंट है। Can not be used as lubricant, lubricant की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। Can not be used as lubricant, ये दोनों ही लुब्रिकेंट की तरह इस्तेमाल, पेस्ट सॉरी इसका शायद ये लुब्रिकेंट की तरह इस्तेमाल हो सकता है जेल का। कंट यहाँ पे कैन की जगह कैन. फिर आ जाएगा contains a high amount of fine powder, इसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में सॉल्यूट होता है, फाइन पाउडर होते हैं। Does not contain finely powdered drug, इसके अंदर पाउडर ड्रग नहीं होती है। Absorb slowly, absorb more rapidly, may be not used on hair, can be applied to hair. ये बालों पे लगाए जा सकते हैं, ये बालों पे नहीं लगाए जा सकते हैं। Difference between gels and cream, ये वाटर बेस्ड है, ये ऑयल बेस्ड होते हैं क्रीम। लाइट और वाटरी होता है, ये हल्का होता है, पानी पानी जैसा होता है। ये रिचर एंड थिकर होता है, काफी गाढ़ा गाढ़ा सा होता है। जेल एवोपरेट क्विकली, बहुत जल्दी उड़ जाता है ये। Cream not evaporate quickly, cream हाथ में लगा तो उड़ती नहीं है। Suitable for oily skin, suitable for dry skin, ये ऑयली स्किन के लिए अच्छा है जेल, और क्रीम ड्राई स्किन के लिए अच्छा है। तो डॉक्टर पूछता है, देखता है स्किन कैसी, उसी हिसाब से दवाई लिखेगा। सेम मेडिकेशन तुम्हारी जेल में बन के आएगी, सेम मेडिकेशन तुम्हारी क्रीम में ही बन के आती है, ठीक है ना। फिर कुछ लोग कहते हैं अरे सेम सॉल्ट तो है, ये लगा लो, सस्ता है, बट उस डॉक्टर ने आपकी स्किन देख करके आपको जेल लगाने को कहा, आपने फिर क्रीम लगा ली, फिर और दिक्कतें पड़ गए आप। समझ रहे हो बात को? ये रैपिडली एब्जॉर्ब होती है, तो बेटा स्किन का बहुत फर्क पड़ता है, ध्यान रखें, खासकर फीमेल्स, ठीक है ना, उनको एक्ने की प्रॉब्लम ज्यादा होती है। फिर डॉक्टर के पास जाते हो, सेम ड्रग है, डॉक्टर ने जेल लिखा है और आप उसी ड्रग का क्रीम सस्ते में ले ले रहे हो, तो वो नुकसान कर सकता है। Easier to prepare than cream, cream से इजीली प्रिपेयर हो जाता है। कॉम्प्लेक्स, इसको प्रिपेयर करना थोड़ा सा क्रीम को कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा जटिल होता है। Difference between gel and ointment, अब पीछे हम जितना पढ़ चुके हैं सबसे डिफरेंस देख लें इसका। ये ऑयल बेस्ड है, ये वाटर बेस्ड होता है, ठीक है ना। ये व्हाइट होगा, ऑफ व्हाइट होगा, कलर्ड होगा। ये ट्रांसल्यूसेंट और ट्रांसपेरेंट होता है, जेल का कोई कलर ही नहीं है, ठीक है। ये हाईली ग्रीसी है, ये नॉन ग्रीसी है। स्टिफ, काफी कड़ा होता है ये, ये कड़ा नहीं होता, बहुत लूज मूज सा रहता है ये। स्लोली धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा, रैपिडली एब्जॉर्ब होता है। Greasy, smooth and soften, light and watery होता है। ये ग्रीसी होता है, स्मूथ होता है, सॉफ्ट होता है, और ठीक है, छूने में स्मूथ जैसा लगता है। ये लाइट और वाटरी होता है। अब अगर चारों को एक साथ देखें तो बहुत आसान हो जाएगा, और ये इसको याद करने की कोशिश करना। ऑइंटमेंट की बात करें तो हाइड्रोकार्बन बेस्ड होता है, मोस्टली वाटर बेस्ड है। Basically an ointment where a high percentage of insoluble solids are added, insoluble solids are added, है ना, सॉलिड बहुत ज्यादा मात्रा में होता है। The liquid phase is trapped within the three dimensional polymeric matrix. Liquid को हम लोग पकड़ लेते हैं, जेल अभी हम देखेंगे, पानी जो गिर रहा है ना भाई, देखो पानी क्या है, पानी को ऐसे रखो जैसे पेन है, पेन को ऐसे रख दिया तो ये ऐसे खड़ा हो गया। अगर मैं पानी को ऐसे रखूं तो पानी ऐसे गिर जाएगा, है ना, तो पानी को गिरने नहीं देना है, इस पानी को ऐसे खड़ा करके रखना है। तो ये पॉली, पॉलीमरिक मैट्रिक्स थ्री डायमेंशनल, उसको पानी को पकड़ लेते हैं, इसके अंदर पॉलीमर्स होते हैं, देखेंगे अभी उसको। फिर ये ग्रीसी है, ये ट्रांसल्यूसेंट टू ओपेक, ट्रांसल्यूसेंट से लेकर के ओपेक और ग्रीसी हो सकता है, ठीक है। ये क्या है, ओपेक होता है, लेस ग्रीसी है। ओके, ये क्या था, mostly water based where drug are loaded in oil in water और water in oil type emulsion था, ठीक है। ये ओपेक है, लेस ग्रीसी है, ये ट्रांसपेरेंट है और नॉन ग्रीसी है। तो आपको चारों का डिफरेंस दिमाग में सेट करके रखना है, दिस इज इंपॉर्टेंट. क्लियर है? चाहे इसे अलग-अलग करके रखें दिमाग में, ग्रीसी ग्रीसी करके जैसे मर्जी रखो, मुझे नहीं पता, ये तरीका आपको ईजाद करना पड़ेगा, मैंने सारे तरीके समझा दिए। क्लियर है? ओपेक ओपेक इन सब का मीनिंग पता है बेटा। देखो अब ये चौथा लेक्चर है ये, इसीलिए सारे टर्म जो पहले आ चुके हैं, अब मैं उनके मीनिंग नहीं बता रहा हूं, मैं पढ़ता चला जा रहा हूं, बस समझाता चला जा रहा हूं कि ये ओपेक है। अब ये मत कहना सर ओपेक का मतलब तो बता नहीं रहे आप, बात समझ में आ रही है? क्लासिफिकेशन ऑफ gels. अब जेल को अगर हम क्लासिफाई करने चले तो according to solubility of gelling agent, gelling agent की सॉल्युबिलिटी को अगर हम आधार माने डिस्पर्जन लिक्विड के अंदर, जब हम क्या कर रहे हैं सॉल्युबिलिटी ऑफ जेल, जो जेलिंग एजेंट इस्तेमाल करते हैं उसको हम उसकी सॉल्युबिलिटी को चेक करें तो gels को क्लासिफाइड कर सकते हैं दो क्लास के अंदर, एक है वन फेज और मोनोफेजिक जेल सिस्टम, ठीक है, और एक होता है बायफेजिक और टू फेज जेल सिस्टम। तो आओ देखें यहां पर वन फेज या मोनोफेजिक में क्या होगा, when the gelling agent is soluble in dispensing liquid. अब वो जब सॉल्युबल ही है, जैसे कि पानी के अंदर जब स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था मोनोफेजिक, पानी के अंदर नमक घोलो तो, तो सॉल्युबल हो गया ना पूरा, लग ही नहीं रहा कि उसके अंदर दो चीजें हैं, सिंगल सिंगल लग रहा है कि अरे एक ही चीज है। तो मोनोफेजिक जब वो सॉल्युबल ही हो गया है तो क्या हो जाएगा, ये मोनोफेज हो जाएगा, is called single phase gel. ये सॉल्युबल हो गया, जो जेलिंग एजेंट था वो सॉल्युबल है, तो सिंगल फेज जेल, ठीक है। Because no definite boundary exist between the dispersed molecule and the liquid, जिस लिक्विड में हमने उसको घोला है उन दोनों के बीच में किसी भी टाइप की बाउंड्री दिखाई नहीं दे रही है। जैसे कि पानी के अंदर तेल डालूं तो साफ साफ दिखाई पड़ता है कि यहां तक तेल है और उसके बाद पानी है, ऐसा इसमें नहीं दिखता है। एग्जाम्पल क्या है, hydrophilic polymers in liquid. Hydrophilic मतलब वाटर लविंग पॉलीमर्स, जो पॉलीमर घुल जाएंगे लिक्विड के अंदर, ठीक है।
क्लियर इन अपीयरेंस, जब भाई आर पूरा घुल ही गया है तो आर पार क्लियर रहेगा, कोई दिखाई नहीं पड़ेगा उसके अंदर कुछ है कि नहीं है। रियोलॉजी की बात करें तो सूडोप्लास्टिक फ्लो होता है। सूडोप्लास्टिक मतलब a fluid that increase viscosity as force is applied, जिसकी विस्कोसिटी बढ़ जाती है जब उसके ऊपर ताकत लगाते हैं, उसका गाढ़ापन बढ़ जाएगा। Single phase gel use high molecular weight hydrophilic polymers gelling agent, example carbomers. ये हाई मॉलिक्यूलर वेट के हाइड्रोफिलिक पॉलीमर्स इस्तेमाल होता है एज ए जेलिंग एजेंट। जो जेलिंग एजेंट इसके अंदर डाले जाते हैं वो हाई मॉलिक्यूलर वेट के होते हैं। एग्जाम्पल क्या है, carbomer. According to dispersing medium, dispersing medium बेटा डिस्पर्स्ड फेज, डिस्पर्सिंग मीडियम, ये सब पढ़ा हुआ है ना। देखो मुझे कई बार क्या लगता है कि मैं पढ़ाता चला जा रहा हूँ, ये तो ऐसा करता हूँ जैसे रीड, रीडिंग, रीडिंग जैसा लग रहा है, बट मैं बेटा ये चौथा लेक्चर है, पहले ही फेज में मतलब लेक्चर हुआ था इमल्सिफाइंग एजेंट, इमल्सन, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं ना, इमल्सन वगैरह, वहाँ पर डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सिंग मीडियम सब पढ़ा रखा है। उम्मीद कर रहा हूँ कि वर्ड याद होंगे बेटा। देखो अगर ये शब्द नहीं याद है तो ये लेक्चर बेकार हो जाएगा फिर, ठीक है। अकॉर्डिंग टू डिस्पर्सिंग मीडियम जिसके अंदर घोल रहे हैं, one phase gel system is further classified into following two class. Dispersing medium के हिसाब से हम इसको फर्दर दो क्लास में बांट सकते हैं, हाइड्रोजेल और ऑर्गेनोजेल्स। इसको भी डिटेल में देखेंगे अभी। डिस्पर्सिंग मीडियम जिसके अंदर जेलिंग एजेंट को घोल रहे हैं उसके आधार पर हम दो इसको और डिवाइड कर सकते हैं। क्लियर है? इसको अभी डिटेल में देखेंगे। पहले आते हैं बाइफेजिक में या टू फेज सिस्टम में। When gelling agent is insoluble, ध्यान रखना यहां पर, जब सॉल्युबल नहीं होगा तो दो फेस अलग-अलग दिखाई पड़ेंगे। जैसे पानी के, अ, उप-, अंदर तेल डाल दो, तेल अलग दिखाई पड़ता है, पानी अलग दिखाई पड़ता है, तो बाइफेजिक हो गया, ठीक है। तो इनसॉल्युबल है। In dispersion liquid is called biphasic gel system, ठीक है। डिस्पर्जन लिक्विड इसके अंदर घोल रहे हैं जेलिंग एजेंट को, उसके साथ अगर वो घुल नहीं रहा है, सॉल्युबल नहीं हो रहा है, तो दो फेस क्रिएट हो जाएंगे और इसको हम लोग बाइफेजिक जेल सिस्टम कहेंगे। एग्जाम्पल क्या है, aluminium gel and bentonite gel, milk of magnesia, जिसे हम मैग्नेशिया मैग्मा भी कहते हैं। In that gelatinous precipitate of magnesium hydroxide, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल है जो तुमको दे देना, एग्जाम्पल याद नहीं रहेगा तो भी चलेगा, क्लियर है, क्योंकि एग्जाम्पल एक्चुअली, अ, जब सामने सामने एकदम दिखाई देता है तो ज़्यादा अच्छे से याद होता है, अदरवाइज सिर्फ एग्जाम्पल याद कर लेना है, ठीक है। जो बाइफेजिक है इसको फ्रिक्वेंटली आमतौर पे हम मैग्मा gels भी कहते हैं, क्योंकि मैग्नेशिया मैग्मा, ठीक है ना, ये इसको एक प्रोटोटाइप टाइप का हो जाता है, तो इसको हम लोग मैग्मा gels भी कहते हैं और इनऑर्गेनिक gels भी कहते हैं। ये तुम्हारा बेटा वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है कि बताओ मैग्मा gels कौन से हैं, मैग्मा gels बाइफेजिक होते हैं कि मोनोफेजिक होते हैं। They show thixotropic flow, thixotropic behaviour show करते हैं। The viscosity of thixotropic solution like that of pseudoplastic solution, ठीक है, स्यूडोप्लास्टिक सॉल्यूशन की तरह होता है, decrease as the rate of shear increases, ठीक है ना।
तो क्या कह रहा है, the viscosity of thixotropic solution decrease as the shear rate increase. Viscosity यहां पर क्या करता है, डिक्रीज करता है जैसे जैसे हम शियर रेट ऑफ शियर यानी कि फोर्स को इंक्रीज करते हैं, but it changes in the time dependent manner rather than instantaneously. Time dependent manner मतलब समय के साथ, शुरुआत में मान लो एकदम फ्रेश बन के तैयार होके आया तब तो इतना इफेक्ट नहीं देगा, लेकिन समय के साथ जैसे जैसे इसकी एज होती चली जाएगी तो हम जैसे जैसे फोर्स लगाएंगे, ठीक है ना, solution decrease, the viscosity of the thixotropic solution decreases as the shear rate increase. जैसे फोर्स लगाएंगे विस्कोसिटी डिक्रीज करेगी टाइम डिपेंडेंट मैनर, समय के साथ जैसे बूढ़ा होता जाएगा तो ये इफेक्ट हमको बहुत ज्यादा दिखाई पड़ेगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? टर्बिड इन अपीयरेंस, टर्बिड मतलब मटमैला टाइप का, जैसे पानी के अंदर मिट्टी डाल दो तो मटमैला हो जाता है, उसे टर्बिड बोलते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? आगे आते हैं। Okay, classification according nature of continuous phase यानी कि डिस्पर्जन मीडियम। याद आ रहा है बेटा, कंटिन्यूअस फेज, डिस्पर्जन मीडियम सब पड़े हुए हैं टर्म हमारे, जिसके अंदर घोला जाएगा डिस्पर्जन मीडियम के आधार पे। तो यहां पर दो बटे थे ये, और तीसरा और आ गया हाइड्रोजेल, जीरो जेल, ये दोनों तो किसमें आ गया, मोनोफेज में आ गया, एक जीरो जेल और आ गया। अब देखो हाइड्रोजेल, इसमें बेस क्या होगा या डिस्पर्जन मीडियम क्या होगा, वाटर होगा। A hydrogel is a network of polymer chain that are hydrophilic in which water is dispersion medium. Hydrogel में डिस्पर्जन मीडियम कौन है, वाटर। इसके अंदर बहुत सारे पॉलीमर्स आकर के ऐसे डिसॉल्व हो जाते हैं। They are highly absorbent natural synthetic polymeric network. ये जो पॉलीमर्स होते हैं ना, हाईली एब्जॉर्बेंट, सोख, सोखने की जबरदस्त क्षमता होती है इसके अंदर, पानी को सोख लेंगे, ठीक है, फिर पानी वहीं का वहीं, पानी के मॉलिक्यूल उससे क्या होते हैं, बंध जाते हैं फिर। They also have a degree of flexibility due to their significant water content. अब इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होने की भी, फ्लेक्सिबल है ना, कभी देखा है जेल, देखा है जेल हल्का सा पिचकता भी इधर उधर, हिलता डुलता भी है, ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर वाटर कंटेंट बहुत ज्यादा होता है। Hydrogel also possess a degree of flexibility very similar to natural tissue, जिस तरह से नेचुरल टिश्यू होता है ना, फ्लेक्सिबल होता है उस तरीके से, due to their significant water content, ठीक है, दोनों लाइनें एक जैसी हो गई। Common ingredients include polyvinyl alcohol, sodium polyacrylate, acrylate polymers and copolymers with an abundance of hydrophilic group. ठीक है, इनके अंदर हाइड्रोफिलिक ग्रुप लगा होता है जो पानी को अपने अंदर समा लेने में सक्षम होता है। तो ये इसके क्या आ गए, कॉमन इंग्रेडिएंट्स आ गए हाइड्रोजेल्स के अंदर जो पॉलीमर्स इस्तेमाल होते हैं। These gels exhibit unique physicochemical properties including, इसकी कुछ यूनिक एक अलग ही टाइप की फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। उस प्रॉपर्टीज में कौन-कौन आते हैं?
Including the ability to absorb a considerable mass of aqueous fluid, often 100 times the original mass. इनकी क्षमता है कि अपने मास से 100 टाइम्स 100 गुना ज्यादा पानी को होल्ड कर लेंगे, पकड़ के रख लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है ना। ठीक वैसा ही है जैसे कि क्या है, जैसे कपड़ा पानी में डाल दो, कपड़े के अंदर पानी आया था ना, उस तरीके से। Whilst still retaining a three dimensional structure, और इसके बावजूद वो थ्री डायमेंशन मतलब इतना सारा पानी रख लिया, उसके बाद बह, बहते नहीं है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर खड़े हुए हैं, ठीक है। खड़े हुए से मतलब समझ रहे हो ना बेटा, जब जेल खड़ा रहेगा, जैसे कि मान लो वैसे फैला हुआ था, अब ये खड़े हुए हैं, मतलब एक मान लो ये जेल है तो ये जेल इस तरह से खड़ा हो गया। ये अगर ये पानी होता तो ये बिखर जाता इस तरीके से, है ना। हाइड्रोजेल एग्जिबिट रॉबस्ट, ताकतवर मैकेनिकल प्रॉपर्टी, ये ताकतवर होता है पानी के मुकाबले, पानी बह जाता है, ये पानी को पकड़ के रखता है। Being resistant to fracture following exposure to stress frequently up to 1 kilo pascal. इतना जब तक फोर्स, इतना फोर्स लगाने के बाद ये जेल है, इसको दबाओ दबाओ दबाओ, जब इतना फोर्स लगा दोगे, प्रेशर लगा दोगे इसके ऊपर, तब ये जाकर के बहेगा, अदरवाइज नहीं बहेगा ये, ठीक है। हाइड्रोजेल एग्जिबिट एक्सीलेंट फ्लेक्सिबिलिटी, इसको हम हिला डुला सकते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी होती है बहुत ज्यादा। तो देखो यहाँ पर सिंपल कॉन्सेप्ट समझो क्या है, जो बोलूँगा उतना देखना, एक्स्ट्रा मत देखना कि ये सब तुम इधर उधर देखना लग जाओ, ठीक है ना, कोई डायग्राम नहीं है। ये देखो, ये देख लो, दिस इज द वाटर। अब देखो पानी को पकड़ रखा किसने, ड्रग लोडेड स्मार्ट हाइड्रोजेल्स, ठीक है ना, इसने क्या कर रखा है, पानी को पकड़ रखा तो जेल बन गया। ये पॉलीमर्स हैं, पानी को पकड़ रखा। अब ये पानी के अंदर से हम इस्तेमाल करेंगे, इस जेल को लिया हमने, चोट के ऊपर लगा दिया और बाँध दिया, तो धीरे धीरे क्या होगा, इसके अंदर ड्रग रिलीज हो रही है। हमने क्या लिया, कोटिंग बोन इम्प्लांट, ठीक है, जहाँ बोन पे लगा दिया। ऑस्टियोपोरोसिस यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैंसर सेल, कॉन्टैक्ट लेंस यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अंदर से फिर क्या होगा, धीरे धीरे पानी निकलता जाएगा, हीट होगा जो भी होगा, उसके बाद इसके अंदर ड्रग मॉलिक्यूल्स निकलते जाएँगे। तो ये क्या है, एक तरह का जेल है ये, ठीक है। ये इस तरह से इसका इस्तेमाल होता है अलग-अलग फील्ड में। अब इसको थोड़ा सा अब यहाँ से बातें को समझ में नहीं आएंगे तो बस इतना समझो, यहाँ पर ये ड्रग के मॉलिक्यूल्स थे, इन्होंने पानी को पकड़ के होल्ड किया हुआ है और ये आर पार जैसा दिख रहा है हमको। और हम लोग इसको अलग-अलग फील्ड, अलग-अलग फील्ड मतलब है तो मेडिकल फील्ड, लेकिन चोट के लिए है, ये दांतों के लिए है, ये हड्डियों के लिए है, कैंसर सेल के लिए, कॉन्टैक्ट लेंस के लिए। अब देखो जरा यहाँ पर, अब चीजें और अच्छे समझ में आएंगी। ये देखो हाइड्रोजेल, ये कुछ जेल इस टाइप से होते हैं, ट्यूब के अंदर यहाँ से भी जेल निकलता है, ये जो कि हम लोग बॉडी के ऊपर लगाते हैं, ठीक है ना। तो जेल समझ रहे हो, जेल जैसे एक बालों का जेल होता है, देखा होगा तुम लोगों ने, ट्यूब जो हम लोग लगाते हैं, क्या कहते हैं, पेन रिलीफ के लिए डाइक्लोफेनिक gels होते हैं, उनको देखा होगा तुम लोगों ने। तो जेल बेटा यही है, कुछ विशेष नहीं, सिर्फ इतना समझो, ऐसे पॉलीमर्स होते हैं जिनका क्षमता होती है, मान लो पानी है ना, पानी के अंदर चले जाएंगे, पानी को पकड़ लेंगे, फिर पानी उसी शेप में बाहर आ जाता है, ठीक है।
यूजेस क्या है? Sustain release drug delivery system, हम लंबे समय तक हम दवाई को बॉडी के अंदर रखना चाहते हैं, सस्टेन रिलीज करना चाहते हैं, पढ़ चुके हैं बेटा। Rectal drug delivery system, rectum में हम लोग ड्रग देना चाहते हैं या डायग्नोज करना चाहते हैं। Hydrogel coated wells have been used for cell culture. Hydrogel coated wells ऐसे कुएँ टाइप में रहेंगे, इसके अंदर हाइड्रोजेल रहता है। ये, ये क्या है? हाइड्रोजेल। इसके अंदर सेल कल्चर, यहाँ पे हम लोग क्या ग्रो कर रहे हैं? सेल कल्चर ग्रो करवा रहे हैं, ठीक है। As scaffold in tissue engineering, scaffold क्या होता है? Scaffold provide mechanical and shape stability to the tissue defects. यहाँ पे टिश्यू डिफेक्ट होते हैं उसको मैकेनिकल और शेप प्रोवाइड करवाता है एक तरह से, ठीक है ना। प्रोवाइड मैकेनिकल एंड शेप को stability to the tissue defect, जहाँ डिफेक्ट आ रखा है, तो ये as a scaffold in tissue engineering. फिर वहाँ से धीरे धीरे दवाइयाँ निकलती रहती हैं और वो अपना काम करता रहता है, टिश्यू रिपेयर होता रहेगा धीरे धीरे। As environment sensitivity detector, environment sensitivity से क्या मतलब है? जेल और सॉल, देखो ऐसा समझ लो, लिक्विड सॉल का मतलब लिक्विड सॉल्यूशन हो गया, सॉल का मतलब सॉल्यूशन, और ये जेल, ये गाढ़ा गाढ़ा हो गया, ये विस्कस हो गया। तो होता क्या है, जेल सोल, कभी तो ये लिक्विड से जेल में बदल जाएगा, कभी जेल से लिक्विड में बदल जाएगा, एनवायरमेंट के पॉल्यूशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो sol gel phase transition caused by any changes in the surrounding medium, बाहर सराउंडिंग मीडियम में कोई चेंजेस आते हैं तो ये जेल से लिक्विड बन जाएगा, लिक्विड से जेल बन जाएगा अकॉर्डिंगली, जिस हिसाब का एनवायरमेंट में चेंज आएगा। Contact lens, silicone hydrogels, polyacrylamides और पॉलीमेकॉन, ठीक है ना, ये कॉन्टैक्ट लेंस की तरह इस्तेमाल होते हैं। ईसीजी मेडिकल इलेक्ट्रोड्स, देखा ना, जेल टाइप लगाया जाता है, जब कभी ईसीजी हुआ होगा किसी का या कभी करवाया हो किसी का, तो एक जेल लगाया जाता है। उससे क्या होता है, जो रॉड्स होती है ना, जो ऐसे पंच करके यहाँ लगा दिया जाता है, उससे क्या होता है, कंडक्टिविटी बढ़ जाती है और हार्ट की पल्स को इजीली रीड कर पाता है। ड्रेसिंग ऑफ हीलिंग, जहाँ चोट लग जाती है उसकी ड्रेसिंग के लिए, तो कई सारी जगहों पे जेल का इस्तेमाल है, तो हम लोग बहुत सारी जगहों पे इसका इस्तेमाल करते हैं। नाउ, uh, हाइड्रोजेल्स वाउंड, वुंड होती है चोट, wound dressing differ from other dressing as, hydrogel लगाने पर जो ड्रेसिंग करते हैं वो दूसरी ड्रेसिंग बीटाडीन वगैरह लगा देते हैं, उस ड्रेसिंग से अलग है। क्यों अलग है, किस लिए अलग है? As they have the ability to add moisture to dry wounds. अगर जख्म मेरा सूखा हुआ है तो उसको मॉइस्चर भी साथ-साथ में ये प्रोवाइड करवाता है। Thus they are used to facilitate autolytic debris, uh, debridement. अब ये क्या चीज है डेब्रिडमेंट, इसको समझते हैं। क्योंकि ये वहाँ पे मॉइस्चर भी प्रोवाइड करवा रहा है तो उससे क्या फायदा हो रहा है। अब ऑटोलिटिक सेल्फ, ऑटोलिटिक मतलब खुद से, डी, डी, आ, डेब्रिडमेंट मतलब होता है जो कूड़ा करकट होता है उसको साफ करना, ठीक है, खुद से कूड़ा करकट को खुद से साफ करना। हो क्या रहा है, the release of a protein rich exudate containing phagocytes and other material from the blood capillaries onto the wound surface engulfs the debris of dead cell and bacteria.
जहां चोट लग जाती है तो ब्लड कैपिलरी से क्या निकल रहे हैं, एक्सुडेट, कुछ है ना लिक्विड ऐसा निकलता है, वो क्या करता है, फैगोसाइट कर रहा है। Phagocytes and other material from the blood capillaries on to the wound surface engulf, ये निगल जाता है debris of dead cells and bacteria, चोट के ऊपर जो डेड सेल बैक्टीरिया उनको ये निगल जा रहा है। And they maintain a moist healing environment on clean granulating wounds, और जो गीला गीला सा, अ, चोट से जख्म से निकल रहा है वो वहां पर एक मॉइस्ट नमी, नमदार हीलिंग एनवायरनमेंट, वो हल्की हल्की नमी चाहिए होती है जिससे कि क्या हो सके, वो जख्म जल्दी सही हो सके, तभी तो बीटाडीन वगैरह लगाते हैं। अब सुनो हाइड्रोजेल क्या करेगा, hydrogel dressings are composed of three dimensional swollen network of hydrophilic polymer which contain a large proportion of water within their structure. अब इसके अंदर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में पानी मौजूद है, तो वैसा पानी नहीं होता, लेकिन हल्का हल्का उसको मॉइस्चर प्रोवाइड करके रखता है, जिससे कि जख्म वो सूखता नहीं है। और जब सूखेगा नहीं तो जो ये अंदर से निकल रहा है ब्लड कैपिलरी से, the release of protein rich exudate, ठीक है ना, प्रोटीन से भरा हुआ जो उसके अंदर एक्सुडेट होता है, कोई चीज बाहर आती है पानी जैसी, तो वो जो होती है उसके अंदर फैगोसाइट्स होते हैं जो ब्लड कैपिलरी से बाहर आ रहे हैं, जो इंगल्फ करते हैं डेब्रीज, जो सेल टूट फूट गए हैं और बैक्टीरिया वगैरह को, उनको नम एनवायरनमेंट चाहिए होता है। अगर वो एनवायरनमेंट नम नहीं रहेगा तो वो अपना काम नहीं कर पाएंगे, तो हाइड्रोजेल यहाँ के एनवायरनमेंट को नम रखते हैं। Hydrogel can be applied to wound in two forms, दो तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, that have different features and use with respect to wound care. पहला क्या है, an amorphous gel that can take up the shape of the wound. दो तरीके से होते हैं, जख्म में अगर मान लो थोड़ा गड्ढा सा हो गया तो हम उसको उसमें डाल देंगे, वो उसी का शेप ले लेता है गड्ढे का और उसके अंदर भर जाता है वो। दूसरा एन इलास्टिक शीट फिल्म, या एक ऐसी पतली शीट होगी, चोट के ऊपर इस तरह से लगा देंगे और हम ड्रेसिंग कर देते हैं। क्लियर है? तो इस तरीके से हाइड्रोजेल्स होते हैं और दुनिया भर के काम आते हैं, मतलब बहुत तरीके से हमारे काम में आते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। Now xerogels, xerogels क्या होते हैं? Xerogels are the type of solid formed gel which are being prepared through drying. समझना बात को, ये कैसे प्रिपेयर किए जा रहे हैं? ड्राइंग, सुखाया जा रहा है slowly at room temperature with an unconstrained shrinkage. Shrinking को रोका नहीं गया, जितना वो श्रिंक कर सकता है इसको हम सुखा रहे हैं। इस जेल को हम लोग क्या कर रहे हैं, जीरो जेल को सुखा रहे हैं। सुखा, ऐसा नहीं पूरा सूख जाएगा, जितना सूख सकता है सूख जाएगा और सुकड़ जाएगा ये। ठीक है। Xerogel usually retain high porosity, इसकी अंदर बहुत ज्यादा पोरोसिटी होती है, मतलब पोर्स पाए जाते हैं बहुत ज्यादा, 15 से 50% एंड इनॉर्मस सरफेस एरिया, बहुत ज्यादा सरफेस एरिया होता है, 150 से 900 मीटर स्क्वायर पर ग्राम।
Along with very small pore size 1 से 10 नैनोमीटर। इसके अंदर के जो पोर्स होते हैं उनका साइज बहुत छोटा होता है, ठीक है। अब मतलब पोर मतलब समझ सकते हो, इमेजिन करो एक जेल है, उसके अंदर बहुत छोटे छोटे से छेद हैं, नैनोमीटर में जो हम देख नहीं सकते हैं, ठीक है। सरफेस एरिया, सरफेस एरिया समझ रहे हो, श्रिंक करता जा रहे हैं particles through the drying slowly room temperature unconstrained shrinkage, ठीक है। आ, जो इसके पार्टिकल्स जब श्रिंक कर रहे हैं तो उसका जो सरफेस एरिया हो रहा है उसकी बात हो रही है। When solvent removal occur under super critical condition, जब इसके अंदर से सॉल्वेंट को निकाला जा रहा है, सॉल्वेंट हटा दिया जा रहा है, the network does not shrink and a highly porous low density material known as aerogel is produced. अब यहां थोड़ा सा बात क्या समझ में नहीं आ रही होगी, आओ समझते हैं इसको, थोड़ा सा डायग्राम ले लें। देखो ये सॉल था, सॉल्यूशन के अंदर हमने पार्टिकल डाल दिया, ठीक है, फिर ये जेल बन गया, थोड़ा गाढ़ा हो गया। अब हमने इसको क्या किया, सुपर क्रिटिकल CO2 condition में क्या किया, ड्राई किया, तो इसके जितने भी मॉलिक्यूल्स थे ना, सॉल्वेंट क्या था सारा उड़ गया, और ये मॉलिक्यूल सारे क्या हो गए, पास में आ गए, गाढ़े गाढ़े से होंगे मॉलिक्यूल्स, क्योंकि ये भाई ये क्या पाउडर टाइप के मॉलिक्यूल थे, ये सारे आपस में चिपक गए, तो एरोजेल। जब हम रूम प्रेशर में सुखाएंगे इसे तो ये क्या बन जाएगा, ज़ीरोजेल बन जाएगा। जब हम फ्रीज ड्राइंग करते हैं तो क्रायोजेल। सिर्फ और सिर्फ क्या है, जो ये इसके अंदर हमने पार्टिकल्स डाले हैं उनके आपस में चिपकने की वजह से जेल की फॉर्म बदल जाती है कि किस फॉर्मेट में चिपक रहे हैं। देखो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा स्पेस है, यहाँ बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, देख रहे हो, यहाँ इनके बीच में बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, यहाँ थोड़ा बहुत ही स्पेस तब भी है, यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा स्पेस है, यहाँ बहुत ज्यादा स्पेस है, यहाँ थोड़ा स्पेस है, यहाँ बिल्कुल भी स्पेस नहीं है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जीरो जेल कहते हैं। तो जब यहाँ बिल्कुल स्पेस नहीं है तो बहुत छोटा सा, लेकिन इसके अंदर एब्जॉर्ब करने की क्षमता बहुत ज्यादा होगी, ठीक है। तो यही कहानी है, थोड़ा सा यहाँ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है, तो बात को समझने की कोशिश करना। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, एग्जाम्पल क्या है, tragacanth ribbons, beta cyclodextrin cell, ठीक है, beta cyclodextrin, dry cellulose and polystyrene gelatin sheets and acacia tears. Use होता है in DDS, drug delivery system में इसका इस्तेमाल होता है। तो जीरो जेल बेटा थोड़ा सा तुम लोगों को क्या करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, समझ में ना आए तो ये वाला फिगर बना के आ सकते हो, चल जाएगा, ठीक है ना। मॉलिक्यूल का ध्यान रखना, यहाँ बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, ठीक है। अब जीरो जेल में अगर हम बात करें तो ये देखो ये आता है हमारे पास, जीरा जेल करके आता है, इतना सा बहुत थोड़ा सा लेंगे, ठीक है, और काम करता है हमारा ये, क्लियर है। नाउ ऑर्गेनोजेल, ऑर्गेनोजेल में क्या है, with non aqueous solvent, solvent यहां पे हमारा क्या है, नॉन एक्वस है। An organogel is a non crystalline non glassy, glass जैसा नहीं होगा, थर्मो रिवर्सिबल, हीट लगने पर वो रिवर्स हो जाएगा, गाढ़ा पतला, गाढ़ा पतला, ठीक है, थर्मोप्लास्टिक जिसे हम कहते हैं। Solid material composed of a liquid organic phase, इसके अंदर जो लिक्विड होता है वो ऑर्गेनिक होता है, ठीक है, entrapped in a three dimensional cross linked network, ठीक है, और वो किसको, किसमें इंट्रैप हो रखा है, three dimensional cross linked network. इसको थोड़ा बात को समझना है यहां पर फिर से। An organogel is a non crystalline, non glassy, ठीक है, थर्मो रिवर्सिबल है ये, solid material composed of a liquid organic phase, liquid organic phase, organic phase जो है वो इंट्रैप हो गया है, फंस गया है in three dimensionally cross link structure. बात को समझना, देखो जरा, ये मेरे पास एडिशन ऑफ, ओके, ये हमने क्या डाल दिया इसके अंदर, <coughs> ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल डाले, सॉल्व लेसिथिन है ये, ये क्या है, लेसिथिन है ये, इन ऑर्गेनिक मीडिया, ये ऑर्गेनिक मीडिया है, ये लेसिथिन इसके अंदर हमने डाले। अब देखो क्या हो गया है, हम्म, स्टेज टू आ गई है, एडिशनल ऑफ पोलर एडिटिव्स। इसके अंदर ये जो मॉलिक्यूल थे ये कैसे थे, पोलर थे। बेटा थोड़ा सा ये टेढ़ा है, ये समझ लो इसको। अब इन्होंने क्या किया है, ये देखो, इन मॉलिक्यूल ने क्या कर लिया, अपने क्रॉस लिंक बना लिए ये, बस यही समझना है यहां पर, ठीक है। और entrapped external phase organic solvent, ये जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट था, ठीक है ना, ये यहां पे इनके बीच में क्या हो गया है, ट्रैप हो गया, फंस गया, तो ये गाढ़ा गाढ़ा जेल जैसा हो गया है, ठीक है। अब यहां से इसको निकालेंगे तो जेल जैसा निकल आएगा ये। बात समझ में आ रही हो? वो हाइड्रोजेल में पानी था, हाइड्रोजेल में पानी था, यहां पर क्या है, केवल ऑर्गेनिक, यहां पे क्या है, वहां पानी था, यहां ऑर्गेनिक है, इतना अंतर है, बाद बाकी चीजें हमारी सेम है। बात समझ में आ रही है? The liquid can be for example an organic solvent, mineral oil और वेजिटेबल ऑयल, लिक्विड कुछ भी हो सकता है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हो सकता है, मिनरल ऑयल हो सकता है और वेजिटेबल ऑयल हो सकता है। These systems are based on self assembly of the structuring molecule. Self assembly, खुद ही अपने आप को असेंबल कर लेते हैं, ठीक है ना, of the structuring molecule. Clear है बातें, अपने आप को खुद ही सेल्फ असेंबल कर लेंगे और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट को अपने अंदर फंसा लेते हैं और जेल टाइप बनके तैयार हो जाता है। ये देखो डिल्टियाजेम ऑर्गेनोजेल करके लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो इस तरह जब लिख के आएगा अब ये, तो ये बातों को समझना, ये बेटा थोड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है, थोड़ा सा यहाँ पे जो टर्म्स इस्तेमाल हो रहे हैं वो थोड़े से डीप कह सकते हैं हम लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, तो समझने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, मैं उसके लिए मना नहीं कर रहा, लेकिन हाँ कोई अगर समझ में नहीं आता तो वीडियो को रिपीट करना है। उसके बाद भी कोई टर्म अगर लग रहा है कि अभी भी गड़बड़ है तो फिर बेटा थोड़ा सा गूगल की हेल्प लेनी पड़ेगी आपको, ठीक है। बहुत ज़्यादा, लेकिन इसके चक्कर में ये नहीं कि इसमें फंस के रह जाओ, सिर्फ काम भर का पढ़ लेना। Use in pharmacy, used as a drug carrier for TDDS, in cosmetic for application and stability and food industry में भी इसका इस्तेमाल है, ठीक है, कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल है फॉर एप्लीकेशन एंड स्टेबिलिटी के लिए। क्लियर है बातें। डिलीवरी थ्रू स्किन, जब हम लोग gels को स्किन के थ्रू डिलीवर करवाते हैं तो क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या चीजें इसमें बाधाएं डालती हैं।
देखो, delivery of drug to the skin is an effective and targeted therapy. जो ड्रग की डिलीवरी हम स्किन से करवाते हैं ये इफेक्टिव, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव और टारगेटेड है। हम कहां पर उसको यूज करना चाहते हैं बस वहीं पे यूज करेंगे, इसलिए targeted therapy for local dermatological disorder. Local dermatological, local मतलब डर्मेटोलॉजिकल ऑर्डर क्या होता है, या तो इतने हिस्से में, थोड़े थोड़े हिस्से में कहीं फैला होगा, या तो यहाँ थोड़ा सा होगा, तो लोकल ही है, पूरी बॉडी में नहीं है, ठीक है। डर्मेटोलॉजिकल मतलब स्किन का हो गया। Topical gel formulation provide a suitable delivery system for drug because they are less greasy. ये काफी ज्यादा बेटर होते हैं, सुटेबल हैं क्योंकि कम ग्रीसी होते हैं and can be easily remove from the skin, और इनको हम लोग इजीली स्किन से हटा सकते हैं। कौन कौन से फैक्टर हैं जो इसके पेनिट्रेशन में, जिसको स्किन के अंदर घुसने में क्या करते हैं, अफेक्ट कर सकते हैं। स्किन की इंटीग्रिटी, स्किन पूरा टूट फूट टूटी फूटी तो नहीं है, स्किन कितनी हाइड्रेटेड है, स्किन के अंदर कितना मॉइस्चराइजर है, स्किन का टेम्परेचर क्या है, रीजनल वेरिएशन, जगह जगह एरिया टू एरिया स्किन का क्या होता है, फर्क होता है। ट्रॉमेटिक या pathologic injury to skin, skin के ऊपर कोई इंजरी तो नहीं है, घर्षण लग गया हो, फट गई हो स्किन कुछ और तरीके से। क्यूटेनियस ड्रग मेटाबॉलिज्म, स्किन में जो अंदर क्यूटेनियस वाला पार्ट है वहां पर ड्रग की मेटाबॉलिज्म किस प्रकार से हो रही है, ठीक है, ये सब फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे पेनिट्रेशन को। उसके अलावा फॉर्मुलेशन फैक्टर, ये कौन से हो गए, फिजियोलॉजिकल फैक्टर, यानी कि फैक्टर्स स्किन के खुद के। अब फॉर्मुलेशन फैक्टर जब हम बना रहे हैं जेल को तो क्या क्या आ जाएगा, उसके अंदर हमने जो पेनिट्रेशन इनहेंसर डाला हुआ है, एक ऐसा कंपाउंड जो पेनिट्रेट करने में हेल्प करता है, वो कितना डाला हुआ, कितनी मात्रा में डाला हुआ, कौन सा डाला हुआ। ऑक्लूसिविटी है ना, ऑक्लूसिव लेयर किस हिसाब से वो कोटिंग करता है, ड्रग कंसंट्रेशन कितना है, पीएच क्या है, सॉल्युबिलिटी क्या है, सर्फेक्टेंट क्या इस्तेमाल किया है, ये सारे फैक्टर भी जो फॉर्मुलेशन में हम लोग इस्तेमाल करते हैं स्किन के अंदर पेनिट्रेशन में क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं कि कम होगा पेनिट्रेशन या ज्यादा होगा। क्लियर है बातें? पानी वानी डाल लो मुंह के ऊपर। थोड़ा सा ये वाला लेक्चर टेढ़ा मेढ़ा है, ठीक है, समझने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, पानी डाल लो, पानी पी लो, फटाफट आ जाओ। ओके, करें स्टार्ट। पी लिया पानी, पॉज कर लिया, पी लिया पानी, आ जाओ। अब बात करते हैं कंपोनेंट ऑफ जेल की। तो ऑब्वियसली बात है जेलिंग एजेंट होगा उसमें नेचुरल, सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक, कोई भी एक एक दो दो याद कर लोगे इसके अंदर, ठीक है। इसमें कुछ विशेष नहीं है, अकेसिया, ट्रैगन ये पढ़ते ही चले और जेलेटिन, स्टार्च, इसके अंदर सीएमसी है, पॉलीएक्राइलिक कार्बोमर इसके अंदर बता दिया, तो एक एक दो दो याद कर लोगे। प्रिजर्वेटिव पैराबीन्स होते हैं, मिथाइल एंड प्रोपाइल पैराबीन्स है ना, जो मन में पसंद आएगा याद कर लोगे। हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस जो पानी को पकड़ के रखते हैं। After applying the gel on skin water quickly evaporate from the gel. जब हम लोग जेल को लगा देते हैं पानी बहुत जल्दी उड़ जाता है। Leads to formation of flakes on the skin. To prevent this hygroscopic agent is used. उसकी फ्लेक चटक जाता है, पानी उड़ जाएगा तो वो जो क्रीम होगी या जेल होगा वो क्या है उसमें चट, चटके से आ जाते हैं। उसको रोकने के लिए हम लोग हाइग्रोस्कोपिक एजेंट का यूज करते हैं जिससे कि वो चटके नहीं, प्रॉपर लगा रहे वहां पर, ठीक है।
ग्लिसरीन है, प्रोपाइलिन सॉर्बिटोल, ये हाइग्रोस्कोपिक एजेंट हो गए। Chelating agent, this agent inactivate heavy metals. अगर किसी प्रकार का कोई हैवी मेटल मौजूद है तो उसको ये इनएक्टिवेट कर देंगे by forming complex with them. Obviously बात पता ही है ना, ये चिलेटिंग एजेंट होते हैं, पढ़ चुके हैं हम लोग ईडीटीए, ठीक है, कॉमन एग्जांपल है। Forming them hence prevent degradation of medicine sensitive to heavy metal. इस प्रकार क्या करता है, क्योंकि हैवी मेटल्स को इसने ईडीटीए ने पकड़ के कॉम्प्लेक्स बना लिया, अलग कर दिया, तो ये हैवी मेटल जो उसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट है उसको अफेक्ट नहीं करेगा, उसको खराब नहीं करेगा। क्लियर है बातें? अब आते हैं मेथड ऑफ फॉर्मुलेशंस पे। तो तीन मेथड है यहां पर, फ्यूजन मेथड, कोल्ड मेथड और डिस्पर्जन मेथड। फ्यूजन मेथड अपना वही है। In this method various waxy material employed as gellant. जो वैक्सी मटेरियल होते हैं वो जेलेंट मतलब जेलिंग एजेंट की तरह इस्तेमाल होते हैं in non polar media. Non polar क्या होता है? जो पानी से दूर भागता है, जिसको पानी में नहीं घुलेगा। Drug was added when waxy material melted by fusion. जब वैक्सी मटेरियल को हम लोग फ्यूज कर लेंगे, पिघला लेंगे, तब हम उसके अंदर ड्रग को ऐड करेंगे। Stir slowly until uniform gel is formed. धीरे धीरे हिलाएंगे जब तक कि जेल बन ना जाए। Cold method, water was cooled to 4 to 10 degree centigrade and placed in it in mixing container. पानी को ठंडा कर लेंगे 4 से 10 डिग्री पर और उसे मिक्सिंग कंटेनर के अंदर डाल के रख लेंगे। Gelling agent was slowly added and agitating until solution is complete. Gelling agent को धीरे धीरे डालेंगे और हिलाते रहेंगे जब तक कि मेरा कंप्लीट सॉल्यूशन ना बन जाए। Maintain temperature below 10 degree, 10 degree के नीचे ही टेम्परेचर को मेंटेन रखेंगे। Drug is added in solution form slowly with gentle mixing. Drug डालते जाएंगे और प्रॉपरली हिलाते जाएंगे। Immediately transfer to container and allow to warm to room temperature where upon liquid becomes clear gel. ठीक है ना। और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, कंटेनर में जाकर स्टोर कर देते हैं और उसको धीरे धीरे गर्म होने देते हैं, रूम टेम्परेचर पर छोड़ देते हैं, और जैसे ही वो गर्म होता है वैसे ही वो जेल का रूप ले लेता है फिर, ठीक है, तो जेल बन जाता है हमारा। Dispersion medium, gelling agent was dispersed in water. Gelling agent को पानी के अंदर डाल दिया विद स्टीयरिंग एट 1200 टू 1200 आरपीएम। एक मिनट में 12 चक्कर से घुमा घुमा के हिला हिला के फॉर 30 मिनट, 30 मिनट तक उसको हिलाया हमने और जेलिंग एजेंट को पानी में डाला और इस रफ्तार से उसको मिक्स किया 30 मिनट के लिए। Drug was dissolved in non aqueous solvent with preservative. और नॉन एक्वस सॉल्वेंट में ड्रग को हम लोग क्या करते हैं, घोल लेते हैं प्रिजर्वेटिव के साथ। This solution was added in above gel with continuous stirring. फिर इस वाले को, जो सेकंड वाला पार्ट था, उसको पहले वाले में हम लोग मिला देते हैं above gel with continuous stirring. पहले हमने जेलिंग एजेंट को पानी मिला के तैयार कर लिया, दूसरे में हमने ड्रग को नॉन एक्वस सॉल्वेंट में मिला करके तैयार कर लिया, तीसरे स्टेप में दोनों को मिलाया और हिलाते रहे जब तक कि मेरा जेल नहीं बन गया।
क्लियर है बातें? ठीक है, क्लियर है। अब कोई मेथड याद ना हो तो जनरल मेथड लगा दोगे। जनरल मेथड में क्या है, generally the water soluble excipients are firstly dissolve. देखो यहाँ पे यही हो रहा है, जो वाटर सॉल्युबल है उसको हम पहले डिसॉल्व कर लेंगे in a vehicle in a mixing vessel by using mechanical stirrer, हिला हिला करके उसे डिसॉल्व कर लिया। टू प्रिवेंट एग्रीगेशन, झुंड ना बन जाए जो चीज मिलाई है, add hydrophilic polymer to the stirred mixture slowly. एक साथ नहीं डालेंगे उसके अंदर, धीरे धीरे जो हाइड्रोफिलिक पॉलीमर है ना उसको धीरे धीरे करके डालेंगे, अदरवाइज क्या है सब इकट्ठे हो जाएँगे और गुच्छा सा बना लेंगे। Stirring is continued until the dissolution of the polymer has occurred. Stirring is continued, तब तक हिलाते रहेंगे जब तक कि पूरा का पूरा डिसॉल्व ना हो जाए हमारा पॉलीमर। पॉलीमर समझ रहे हो ना, जो जेल बनाने में हेल्प करेगा। The excessive stirring result in entrapment of air, अगर ज्यादा हिला दोगे तो एयर उसके अंदर फंस सकती है। The mixing rate must not be extreme और a mixing vessel may be use to which a vacuum may be pulled to prevent the entrapment of air. हमें किसी तरीके से, तो क्या कह रहा है, the mixing rate must not be extreme, बहुत तेज से मिक्स नहीं करना है, पता चला जो एयर अंदर गई वो बाहर ही नहीं निकल पाई, ठीक है। या हम लोग मिक्सिंग वेसल में use to which a vacuum may be pulled, mixing vessel में हम लोग एक वैक्यूम लगा सकते हैं जो क्या करेगा, हवा को खींचता रहेगा और उसके अंदर एयर ट्रैप नहीं होगी। तो ये जनरल मेथड हो गया। और फिर उसमें मिला मुलू करके हमने रख दिया है। अब वहां पर क्या बन जाएगा हमारा, छोड़ देंगे, उसके बाद क्या बन के तैयार हो जाएगा, जेल बन के तैयार हो जाएगा। इवोल्यूशन के वही तरीके हैं, हम क्या क्या चेक करेंगे, पीएच चेक करेंगे, ड्रग का कंटेंट चेक करेंगे, विस्कोसिटी, स्प्रेडेबिलिटी, स्टेबिलिटी, एक्सट्रूडेबिलिटी। एक्सट्रूडेबिलिटी क्या होती है? Extrudability is the ability of the gel to be squeezed out of the nozzle in a continuous manner, कि जब हम नोजल से निकाल रहे हैं ट्यूब से तो लगातार एक समान बाहर निकले, ये नहीं कहीं कम निकल रहा कहीं ज्यादा निकल रहा है, दैट इज कॉल्ड एक्सट्रूडेबिलिटी। क्लियर है बातें? और ये अपना लेक्चर यहाँ पे फिनिश हो जाता है। ये लेक्चर बेटा थोड़ा सा टेढ़ा था, इसको रिपीट करना है एक या दो बार, थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा अच्छे से, ठीक है ना। जो इसके अंदर बातें बताई हैं वो सब इंपॉर्टेंट है, तो इसको अच्छे से पढ़ना है। पीडीएफ का लिंक नीचे लेक्चर में, आ, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्रॉब्लम आए तो मुझे कॉल करो। ये अपनी एप्लीकेशन है और सबसे जरूरी चीज, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.